और चलेब आपको दिल्ली से दिखाते हैं मुख्यमंत्री अविंद केश्रिवाल का संबोधन इलेक्ट्रिक बसेज दिल्ली के लोगों को सड़कों पे मुहया होने जा रही है इसके साथ हमारी अब तीन सो इलेक्ट्रिक बसेज हो गई है दिल्ली के अंदर बहुत कम समय में हमने इतनी सारी इलेक्ट्रिक बसेज एक्वायर कर ली है इसके लिए मैं सभी ऑफिसर्स का जिन्होंने बड़ी महनत करके ये सारी प्रोसीजर्स पूरे किये उनको भी बधाई देना चाहता हूँ और दिल्ली के लोगों को बढ़ाई देना चाहता हूँ कि ये सुविधा उनके लिए उपलब्ध हो रही है एक मैं आपको पूरा ओवरॉल दिल्ली में बसेज का जो अब स्टेटस है वो बता देता हूँ दिल्ली में अब हमारे पास टोटल साथ हजार तीन सो सेवन थाउजन थ्री सेवेंटी नाइन बसेज हो गई है ये आज तक की पूरे 75 साल की सबसे ज़्यादा बसेज हैं दिल्ली की सड़कों के उपर इतनी बसेज कभी दिल्ली की सड़कों पे नहीं हुई थी तो बीच में कई साल अकाल पड़ा था जब दिल्ली में नई बसें खरीदी नहीं गई थी कई सालों तक नई बसें नहीं खरीदी गई थी और हमें भी मुझे याद है बीच में कहा गया कि इतने साल हो गया इस बसें नहीं खरीदी गई जैसे कावत है जब भगवान देता है तो छपर फाड़ के देता है तो दिल्ली सरकार भी जब काम करना शुरू करती है तो फिर छपर फाड़ के काम करना शुरू करती है एक बर खरीदना शुरू किया तो फिर खुब सारी बसें अब एक साथ खरीदी जा रही है तो 7,389 बसे खरीदी टोटल हैं हमारे पास जिसमें से 4060 बसेज DTC में हैं और 3319 बसेज DIMS के थूपरेट की जा रही है क्लस्टर में हैं तो ये हमारी टोटल बसेज हैं टोटल इन में से 300 बसेज इलेक्टरिक बसेज हमारी हो चुकी है DMRC 100 बसेज अपरेट करता है इलेक्टरिक बसेज लेकिन DMRC वो ठीक से चला नहीं पा रहा तो DMRC की बसेज हमने टेक ओवर करने का प्रोसेज चालू कर दिया है उसको अब हम ही चलाया करेंगे उनके फीडर रूट्स के उपर DMRC के और उनकी 100 बसेज DMRC के फीडर रूट्स पे सफिशिंट नहीं है तो उसको इस साल बढ़ाके 2023 में बढ़ाके 480 बसेज हम कर देंगे तो DMRC के फीडर रूट्स पे 480 बसेज हो जाएंगी तो ये अगर 100 एक्जिस्टिंग बसेज दिल्ली मेट्रो की जो हम टेक ओवर कर रहे हैं 100 वो और 300 ये तो 400 बसेज तो अलड़ी एक्जिस्टिंग हो गई Bombay सबसे ज़्यादा बसे Bombay में हैं पूरे देश में जिसमें 406 बसे हैं तो उनसे बस 6 बस पीछे रहागा उसके बाद हम भी सबसे ज़्यादा बस वाले दिल्ली में हो जाएंगे इलेक्ट्रिक बसेज वाले तो आने वाले समय में इस साल 2023 के मसाल में हम डेड़ हजार और नई इलेक्ट्रिक बसेज खरीदने जा रहे हैं तो अभी आल्रेडी 300 बसेज हैं ये 300 बसेज के साथ हमारा फेज वन पूरा हो जाता electric buses का अफ फेज टू होगा जिसमें पंदरा सो और बसे खरीदी जाएंगी वो दो हजार तेईस में हम लोग complete कर लेंगे दो हजार तेईस के end तक पंदरा सो और बसे खरीद के अठारा सो ये और चार सो असी वो तो बाइस सो असी electric buses अपने पास दो हजार तेईस दिसंबर तक हो जाएंगे दो हजार पच्चिस के end तक इसके अलावा दो बाइस सो असी जो बसे इसके लावा हम आपस छे हजार तीन सो असी बसे और खरीद रहें electric buses अगले दो साल में तो दो हजार पच्चिस के अंत तक ओवर ओल पिक्चर होगी की दस हजार चार सो असी बसे टोटल होंगी दिल्ली में जिसमें से आठ हजार दोसो असी बसे इलेक्रिक बसेज होंगी 80% बसें दिल्ली में इलेक्ट्रिक बसेज हो जाएंगी 2025 के अंत तक तो अगर इतनी सारी इलेक्ट्रिक बसेज आएंगी तो हमें इसके साथ साथ उनकी भी चार्जिंग स्टेशन की खुब जरूर पड़ेगी बस डीपो की जरूर पड़ेगी तो बस डीपो के electrification का काम बहुत तेजी से चल रहा है 56 बस depots को electrify किया जा रहा है ये पूरा डेढ़ हजार करोड का budget है इसमें तीन depots को अलड़ी electrify किया जा चुका है 17 depots को जून 2023 तक किया चल जाएगा और 36 depots दिसंबर 2023 तक हो जाएंगे तो ये आप देख सकते हैं कि दिल्ली में pollution को कम करने की दिशा में ये कितना एक तो बसे तो बहुत अच्छी हैं इन में बसे में सारी modern facilities हैं जितना भी जो भी हम सोच सकते हैं सारे हैं जी पिए सिस्टम है panic button है इन camera है अंदर सब कुछ है इसके अलावा जो सबसे बड़ा फायदा इन electric buses का है कि जो pollution की अपनी दिल्ली में सबसे ज़्यादा problem होती है जिसको सारे दिल्ली वालों ने मिलके इसको काफी solve किया आज एक बड़े अख़वार के front page पे खबर भी थी कि पिछले साथ साल में सबसे ज़्यादा clean ये वाला पिछला साल 2022 रहा है in terms of pollution अभी भी और काफी कुछ करने की जरूरत है लेकिन ये pollution में भी जो achieve किया उस दिशा में electric buses का ये जो acquisition है ये बहुत बड़ा काम करेगा तो मैं फिर से दिल्ली के सब लोगों को बढ़ाई देता हूँ अगर media के एक दो questions है तो नए साल की बहुत बहुत शुब कामना है आप सब लोगों को सब दिल्ली वासियों को सबी देश वासियों को मैं उमीद करता हूँ आने वाला साल आपके व्यक्तिकर्ट जीवन में और पूरे देश के लिए बहुत शुब हो बहुत बेहद शर्मनाक घटना है और समझ में नहीं आता है कि हमारा समाज किस तरफ जा रहा है जब कुछ लड़कों ने अपनी गाड़ी से एक लड़की को कई किलोमेटर तक घसीटा और उसकी बहुत दर्दनाक मौत हो गई अभी उसका पोस्ट माटम मैंने पता किया था भी पोस्ट माटम शायद चल रहा है और जो भी उसकी रिपोर्ट आएगी मैं उमीद करता हूं कि और अपील करता हूं कि चाहे जितने भी यह तो गलत है पत्रकारों को ऐसे रेस्ट करेंगे तो आवाज कौन उठाएगा फिर वही मैंने का जो भी कोई भी हो मैं उसमें अभी नहीं चाहूंगा लेकिन चाहे कितने भी रसूख वाले लोग हों यह तो किसी की भी बेटी के साथ हो सकता है किसी की भी बेहन बाहू के साथ हो सकता है तो इसमें चाहे कितना भी connection वाले लोग हो पॉलिटीकली कितने भी connected लोग हो हम सब को मिलके प्रयास करना है कि उनको सक सक सजा मिलनी चाहिए थैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद सर और सर हमेशा यही सोचते हैं कि कुछ बहतर काम करते हैं उठो चलो नई शुरुवात करते हैं तो आप सब से अब मेरा अनुरोद आप सब अपने इस तो दिली में आज मुक्यमंत्री की तरफ से पास 50 नए इलेक्ट्रिक बसों की सौगात अर् उन्होंने यहाँ पर अपने प्रेस कॉंफरेंस के जरिये किया और साथ ही जो सुल्तानपुरी में घटना घटी उस पर उन्होंने कहा कि बहुत दुखत घटना है और जो भी इसमें आरोपी हैं उनके खिलाफकार रवाई की जाएगी